LCM of 8, 9 and 25 using prime factorization method. इस video को पूरा देखिए। यहाँ पर दोस्तों हम क्या करेंगे, इनको इस प्रकार से एक साथ लिख देंगे और उसके बाद ये आपके जो प्राइम नंबर है यहाँ पर मैंने लिख रखे हैं, देखो आपका वन से लेकर ट्वेंटी तक, two three five seven one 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 three one seven one nine. हम अपना टू से डिवाइड करना शुरू करेंगे। देखिए मैंने इसमें टू का डिवाइड किया, कितना फोर टाइम चला गया। इसमें टू का डिवाइड नहीं हो रहा है, इसमें भी टू का डिवाइड नहीं हो रहा है। यहाँ पे डिवाइड होने का मतलब है कंप्लीट डिवाइड होना चाहिए। जैसे हमने एट में यदि टू का डिवाइड कर रहे हैं तो आपका फोर टाइम गया, कितना आ गया, एट आ गया, माइनस किया ज़ीरो। ज़ीरो आने का मतलब क्या है, कंप्लीट डिवाइड हुआ है। जबकि इसमें डिवाइड करेंगे तो आपके पास रिमाइंडर आ जाएगा, इसमें टू का डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर आ जाएगा। अब दोबारा हमें अगेन देखना है कि टू का डिवाइड हो रहा है नहीं हो रहा है, तो यहाँ टू का टू टाइम हो रहा है। अब टू में देखिए टू का वन टाइम हो रहा है, बाकी ये जो है आपके आगे शिफ्ट होते रहेंगे, ठीक है। अब इसके बाद हम यदि ध्यान से देखें तो यहाँ पर आपका नाइन में थ्री का थ्री टाइम हो रहा है, <clears throat> ट्वेंटी फाइव में नहीं हो रहा है, <clears throat> ठीक है। थ्री का थ्री में डिवाइड करते हैं तो वन टाइम, और यहाँ पे ट्वेंटी फाइव को आगे शिफ्ट कर दिया अगेन। अब ट्वेंटी फाइव में आपका फाइव का कितना टाइम, फाइव टाइम डिवाइड हो रहा है। उसके बाद फाइव का फाइव में वन टाइम, और यहाँ पे ऑलरेडी वन आ चुके हैं आपके पहले। अब आपका LCM क्या है, ये जो फैक्टर आए हैं इनका मल्टीप्लिकेशन। तो देखिए यहाँ पर टू आपका कितनी टाइम आया है, थ्री टाइम आया है, और टू का थ्री टाइम मल्टीप्लाई कितना आपका एट, थ्री आपका टू टाइम आया, थ्री का टू टाइम मल्टीप्लाई नाइन, और फाइव मल्टीप्लाई फाइव आपका ट्वेंटी फाइव। ये आपका LCM है। इनका मल्टीप्लाई करते हैं, देखिए ये कितना हो गया दोस्तों आपका two hundred, two hundred multiply nine आपका वन एट डबल ज़ीरो। या आप इसको ऐसे समझ लीजिए, जब आपके यहाँ पर इनके यदि हम अलग अलग फैक्टर लिखें तो देखिए यहाँ पर एट के फैक्टर क्या आएंगे, ये आएंगे, और नौ के फैक्टर क्या आएंगे, ये आएंगे, ट्वेंटी फाइव के फैक्टर क्या आएंगे, ये आएंगे। देखिए इनमें कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है, यानी ऐसा फैक्टर नहीं है जो कि इसका है, इसका भी है, इसका भी है। देखो यहाँ पे फाइव केवल इसके फैक्टर हैं, थ्री केवल इसके फैक्टर है, टू केवल इसके फैक्टर हैं। तो ऐसी कंडीशन में आपका LCM इनके तीनों का मल्टीप्लाई ही बनता है, जैसा कि यहाँ पर बना है। क्योंकि पूरे तरीके से बताना मेरी जिम्मेदारी है। ओके, चैनल को सब्सक्राइब करें, video को लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।